हेलो दोस्तों, आप सभी का वेलकम है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपनी आवाज़ में सॉफ्टनेस कैसे ला सकते हो, यानी कि अपनी आवाज़ को मधुर कैसे बना सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास दस हज़ार वाला माइक हो या फिर बीस हज़ार वाला माइक हो। मैंने यहाँ पे एक पाँच सौ रुपये वाले डायनामाइक से रिकॉर्ड किया हूँ ई वोकल, केवल पाँच सौ रुपये वाले माइक से। और मैंने इसको यहाँ पे देख सकते हैं क्यूबेस फाइव के ही प्लगइन्स हैं, केवल दो वेब के प्लगइन्स हैं, बाकी सारे क्यूबेस फाइव के प्लगइन्स हैं। और इसको मैं अभी आपको जस्ट सुनाने जा रहा हूँ, फिर मैं आपको आगे की बात बताता हूँ कि आप इसको अपना सॉफ्टनेस कैसे बना सकते हो अपनी वोकल को। तो चलिए सबसे पहले हम आपको इसको सुना देते हैं।
कांवर साथ लेके बाबा दुआर पे जल को चढ़ाएँगे, जयकारा लगाएँगे, मिलकर सभी हम भोले को मनाएँगे।
तो दोस्तों आपने सुना कि कितना अच्छा लग रहा है सुनने में। हालांकि दोस्तों मैं यहाँ पे अच्छी तरीके से नहीं गा पाता हूँ, लेकिन एक डेमो के लिए मैंने आपको बताने के लिए कि अपनी आवाज़ को मधुर कैसे बनाते हैं, तो इसको मैंने यहाँ पे गाया। सुनिए कि ये पाँच सौ रुपये वाला माइक से इतना अच्छा क्वालिटी दे रहा है, जो मैंने यहाँ पे प्लगइन्स यूज किया हूँ। अगर इसी प्लगइन्स से अगर मैं इसको मिक्स करता हूँ, दूसरा कोई वोकल लेता हूँ, जैसे कि जो आठ हज़ार वाला माइक आता है, दस हज़ार वाला माइक आता है, उससे अगर मैं रिकॉर्ड करता हूँ तो सोचिए कि कितना अच्छा रिस्पांस देगा। लेकिन दोस्तों मेरा कहने का मतलब ये है कि ज़रूरी नहीं कि आपके पास पाँच हज़ार वाला, दस हज़ार दस हज़ार वाला माइक हो, उसी से आप अपनी आवाज़ को बेहतर बना सकते हो, उसी से अपनी आवाज़ में मीठापन ला सकते हो। ज़रूरी नहीं है। अगर आपके पास पाँच सौ रुपये वाला माइक है, जो कि मैंने यहाँ पर रिकॉर्ड किया हूँ, आपको मैंने यहाँ पर लाइव दिखाया हूँ, लाइव सुनाया हूँ कि ये सिर्फ पाँच सौ रुपये वाले माइक से रिकॉर्ड किया गया है और बिना एकॉस्टिक रूम के, एक सिंपल सा हमारा रूम है, उसी में मैंने यहाँ पर रिकॉर्ड किया हूँ, जबकि काफ़ी नॉइज़ भी आता है। अगर यही कोस्टिक रूम में रिकॉर्ड किया गया होता इसी माइक से तो और भी अच्छा सुनने में लगता। अब यहाँ पे सुनिए, ये यहाँ पे सारे प्लगइन से कंप्रेसर है, ऑटोटोन है, लिमिटर है, क्यू टू मोनो है, क्यू है, स्टीरियो डिले है, रूम वर्क्स है और S S L channel mono मैंने प्लगइन्स यूज किया हूँ। अगर मैं इन सभी को यहाँ पे बंद कर दे रहा हूँ, सिंपल में सुनिए कि किस तरह से लग रहा है विदाउट प्लगइन्स की मदद से।
कांवर साथ लेके बाबा दुआर पे जल को चढ़ाएँगे।
आपने सुना कि कितना एक जो मैंने रिकॉर्ड किया हूँ इतनी ही आवाज़ में था। अगर मैं लास्ट वाला बंद कर दे रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों यही मेन है आपका, इसी से मैंने अपनी आवाज़ को मधुर बनाया हो। एक ये प्लगइन्स और दूसरा ऑटोटोन है आपका। ऑटोटोन आपका तभी अच्छे से मैच करेगा अगर आप स्केल में गा रहे हो, अगर आप आउट ऑफ बीट नहीं गा रहे हो, यानी कि इसके जो सुर होता है, अगर आप सुर में गा रहे हो तो आपका ऑटोटोन अच्छे से वर्क करेगा। अगर आप सुर में नहीं गा रहे हो तो आपका ऑटोटोन अच्छे से वर्क नहीं करेगा। अगर आपका ऑटोटोन अच्छे से वर्क करता है तो आपकी आवाज़ में मीठापन आ जाएगा। ठीक है, ये बात हमेशा ध्यान रखना है कि जो आपका आवाज़ में मीठापन आता है वो आपका आता है ऑटोटोन से। फिर दूसरा आपका होता है क्यू टू मोनो, यानी कि जो इक्यू करते हो अपनी आवाज़ में इक्यू डालते हो, इक्यू करते हो, बेस उसका कम करते हो, अपनी आवाज़ को थोड़ा सा और भी बेहतर बनाते हो, इक्यू करते हो, क्लीन करते हो, तो इसकी मदद से भी आपका ऑटोटोन इसके साथ में मैच करता है और आपकी आवाज़ एक बेस्ट, बेस्ट, बेस्ट बन जाती है, यानी कि सॉफ्टनेस उसमें फील आ जाता है, मधुर वाला, यानी कि जो सुनने में लगता है मधुर, बिल्कुल अच्छा लगता है सुनने में। अब यहाँ पे लास्ट वाला प्लगइन में बंद कर दे रहा हूँ।
कांवर साथ लेके बाबा दुआर पे जल को चढ़ाएंगे।
आपने सुना कि ये केवल प्लगइन्स मैंने बंद किया हूँ, अब सुनिए।
कांवर साथ लेके बाबा दुआर पे जल को चढ़ाएंगे।
तो इस तरह से ये देखिए मैंने एस एस चैनल मोनो जो है वेब का ही प्लगइन से मैंने इसको यूज किया हूँ। और इसमें देख सकते हैं थ्रेशोल्ड है, रेशियो है, कंप्रेसर है और यहाँ पे इसका गेन लेवल है। यहाँ पे मैंने बहुत कुछ इसमें सेट किया हूँ, तब जाके कुछ इस तरह से मैंने इसका वोकल जो है इस तरह से ला पाया हूँ। हालांकि दोस्तों मेरे पास यामाहा एच एस फाइव है, जो मैं रिकॉर्ड करूँगा, जो मैं मिक्स करूँगा वही ओरिजिनल आउटपुट उसका देता है, तो मुझको मिक्स करने में ज़्यादा यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आई। तो ये प्लगइन से यहाँ पे देख सकते हो, इसकी मदद से आप अपनी आवाज़ को बेस्ट बना सकते हो। दूसरा आपका आता है ऑटोटोन। अगर मैं ऑटोटोन को यहाँ पे बंद कर दे रहा हूँ,
कांवर साथ लेके बाबा दुआर पे जल को चढ़ाएंगे, जयकारा लगाएंगे मिलकर।
आपने यहाँ पे सुना दोस्तों, मैंने ऑटोटोन बंद किया तो उतना मीठापन नहीं लग रहा है। यहाँ पे मैंने इक्यू का जो लगाया था क्यू टू मोनो, उसको बंद किया तो और भी मेरा भद्दापन आवाज़ करने लगा है, सुनने में अच्छा नहीं लग रहा है।
कांवर साथ लेके बा
अगर मैं यहाँ पे ऑटोटोन को भी यहाँ पे इनेबल कर दे रहा हूँ,
कांवर साथ लेके बाबा दुआर पे,
काफ़ी ज़्यादा बेस है इसके अंदर। अगर मैं क्यू टू को मोनो को ओपन कर रहा हूँ तब सुनिए।
कांवर साथ लेके बाबा दुआर पे जल को चढ़ाएंगे, जयकारा लगाएंगे मिलकर सभी हम भोले को मनाएंगे।
दोस्तों आवाज़ को मीठापन बनाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पास Third Party Plugins ही हो, जो आपके पास हैं आप उसी से अपनी आवाज़ को मीठापन बना सकते हो। बस यही चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप सुर में गाओगे तो आपका ऑटोटोन मैच करेगा, अगर आपका ऑटोटोन मैच कर गया तो आपकी आवाज़ में मीठापन आ जाएगा। दूसरा है कि आपको इक्यू करना होता है, अपनी आवाज़ को इक्यू करना होता है, इससे आपकी आवाज़ खुल जाती है, बिल्कुल खुल जाती है। जो बंदे बंदे सी होती है आपकी जो आवाज़ वोकल होती है वो बिल्कुल खुल के आती है, सुनने में अच्छा लगता है। तो मैंने भी आपको इसको बंद करके भी सुनाया था, इसको चालू करके भी सुनाया। तो ये भी आपका होता है मीठापन बनाने के लिए यही सारे प्लगइन्स होते हैं, जैसे कि मोनो और आता है ऑटोटोन, और बाकी यहाँ पे एस एस चैनल मोनो मैंने इसको यूज़ किया हूँ। काफ़ी अच्छे प्लगइन्स हैं ये। और यहाँ पे देख सकते हैं इक्वलाइजर, मैंने इस इसमें भी थोड़ा सा बेस इसका कट किया हूँ, तब जाके ये आपका कुछ इस टाइप से आपका वोकल यहाँ पे सुनाई दे रहा है। तो आवाज़ को मीठा बनाने के लिए Third Party Plugins की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई भी बड़ा सा माइक लेने की ज़रूरत नहीं है, बड़े बजट का माइक लेने की ज़रूरत नहीं है। जो आपके पास माइक है, तीन सौ रुपये वाला माइक या फिर पाँच सौ रुपये वाला माइक, उसी से अपनी आवाज़ को अच्छा बना सकते हो, मीठापन उसमें ला सकते हो। बस आपको गाने का तरीका अच्छा आना चाहिए, यानी कि आपको सुर में गाना चाहिए। दूसरा, अगर आप स्केल में गा रहे हो तो आपका ऑटोटोन भी मैच करेगा और आपका यहाँ पे क्यू इक्यू आपको करना होगा जिससे आपकी आवाज़ में एक मीठापन लाता है, सॉफ्टनेस लाता है। और उसके बाद में यहाँ पे ये वाला प्लगइन्स यूज कर दीजिएगा तो काफ़ी अच्छा लगेगा सुनने में। तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया, यहाँ पे हाइड करके कुछ भी नहीं रखा हूँ, सब कुछ खुला मैदान है, आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से जो जो मैंने यहाँ पे प्लगइन्स यूज किया हूँ। लिमिटर में दिखा दो, पिंकिंग गिटार्स का यूज किया हूँ, यहाँ पे देख सकते हो। और उसके बाद में ऑटोटोन यहाँ पे देख सकते हो जी मेजर है इसका, और रिटर्न स्पीड मैंने जीरो रखा हूँ। ह्यूमनाइज को कुछ भी नहीं किया हूँ, यहाँ के सारे जो पिच अमाउंट है जितने थे उतने ही रखा हूँ, कुछ नहीं किया हूँ इसके अंदर मैंने। और फिर कंप्रेसर यहाँ पे देख सकते हो, बैकिंग वोकल्स थ्री प्रेसेट का मैंने यूज किया हूँ बस। उसके बाद में रूम वर्क्स में मैंने स्मूथ वॉइस रूम प्लगइन्स का यूज प्रेसेट का यूज किया हूँ। तो ये सब यूज करने के बाद में ही कुछ इस टाइप से आपका आउटपुट यहाँ पे निकल के आता है, यानी कि आपकी आवाज़ में जो सॉफ्टनेस होती है वो यहाँ पे निकल के आती है। तो इस तरह से अपनी Vocal को मिक्स कर सकते हो, उसमें मधुरपन ला सकते हो, मीठापन ला सकते हो, ठीक है। तो अगर आपके पास कोई भी माइक हो, चाहे तीन सौ रुपये वाला माइक हो या फिर चार सौ रुपये वाला माइक हो या फिर पाँच सौ रुपये वाला माइक हो, मेरे पास पाँच सौ रुपये वाला ही माइक है, सैमसंग का है, ठीक है, उसी से मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड किया हूँ। अगर आप अच्छे से गाते हो तो और भी अच्छा ये वर्क करेगा, जो भी प्लगइन्स यहाँ पे मैंने आपको बताया हूँ सारे प्लगइन्स वर्क करेंगे, बस आपको सुर में गाना आना चाहिए। सुर में गाओगे आपका ऑटोटोन भी मैच करेगा, अच्छी तरीके से मैच करेगा और आपकी आवाज़ में मीठापन भी आएगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोर दबा दीजिएगा, जिससे हमारे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।